नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होशन दोस्त प्रदीप सैनी आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। दोस्तों आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग एकदम ठीक होंगे और डेडिकेट होके अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे ना। जी हाँ, मैं उम्मीद करता हूं आप लोग पढ़ाई कर रहे होंगे, क्योंकि आप जान रहे हैं कि आपके सामने एक बहुत बड़ा स्वर्णिम अवसर लगा हुआ है। और स्वर्णिम अवसर क्या है? इक्यावन हज़ार से ज़्यादा सहायक भर्ती परीक्षा के पद आने वाले हैं। तो उस सहायक भर्ती परीक्षा में आप एक पद जरूर लेना चाह रहे होंगे ना, एक सीट जरूर लेना चाह रहे होंगे ना। जी हाँ, बिल्कुल परेशान ना रहें, ये इंस्टीट्यूट पूरी तरीके से कमर कस लिए, बस अब आपकी बारी है। कैसे आप लगे रहेंगे, क्या करेंगे, ये सारी चीज़ें हमारे इस टीम के जितने भी अध्यापक हैं, हमारी जो पूरी टीम है, ये आपको बताएगी। तो दोस्तों आज हम इन्वायरमेंट का एक सबसे बेहतरीन टॉपिक आपके सामने पढ़ाने चल रहे हैं, जो आप वीडियो स्टार्ट करते समय थंबनेल पे भी देखा होगा। क्या था थंबनेल पे? सिंधु नदी तंत्र, Sindhu River System. आज इसी के बारे में हम लोग जानेंगे कि सिंधु नदी तंत्र जो है कहाँ से जन्म लेती है, कैसे अपने भारत में एंट्री करती है, भारत के किन क्षेत्रों में प्रवाहित होती है। उसके बाद आप देखेंगे कि पाकिस्तान के द्वारा जो अधिकृत की गई भारत की भूमि है वहाँ पे कैसे एंट्री करती है, पाकिस्तान में कैसे एंट्री कर जाती है। अब पाकिस्तान के विभिन्न शहरों से होते हुए पाकिस्तान का एक शहर कराची, कराची के पास पहुंच के अरब सागर में कैसे विलीन हो जाती है। बस आप लोग धैर्य बनाए रखिएगा, वीडियो के लास्ट तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। जितना भी आपका फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, टेलीग्राम हो, कोई भी सोशल मीडिया हो, सभी जगह आप लोग इसे चिपका दीजिए, क्योंकि ये वीडियो आज आपके लिए रामबाण होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, बात कर रहे हैं हम सिंधु नदी तंत्र की, Sindhu River System की। लेकिन Sindhu River System पढ़ने पढ़ने से पहले हम लोग करेंगे क्या, पहले जम्मू कश्मीर का एक मैप बना लेते हैं। चलिए ये देखिए, हम जो है एक बड़ा सा जम्मू कश्मीर का जो है एक हमने आपके सामने जो है ये मैप बना दिया। ठीक है दोस्तों, ये मैप सुंदर लग रहा है कि नहीं लग रहा है, बिल्कुल परेशान ना रहिएगा, आप लोग फ्री हैंड होके बनाइए, क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है और आपको इस बार एक पद जरूर लेना है। तो चलिए दोस्तों, आप देख लिए ये जम्मू कश्मीर का मैप है, पहचान रहे हैं ना? जी हाँ, जैसे आप देखते होंगे कि अपना ये भारत है, ऐसे जम्मू कश्मीर बना हुआ है, यहाँ पे ये हिस्सों को हमने बना दिया है। चलिए अब आगे चलते हैं।
बात करते हैं भारत की पूर्वी क्षेत्रों की। जैसे आप दिशा देखना तो जान ही रहे होंगे, हम कई बार आपको बताए हैं, इसे कहते हैं ईस्ट साइड, इसे कहते हैं वेस्ट, इसे कहते हैं नॉर्थ और इसे क्या कहते हैं, साउथ कहते हैं। यानी बात हम करने वाले हैं पूर्वी क्षेत्रों की। अब देखिए पूर्वी क्षेत्रों में आप देखते हैं कि अगर भारत के बगल में तो एक भारत का पड़ोसी देश है जिसका क्या नाम है, जिसका नाम है चीन। चलिए उसी चीन में एक स्थान यहाँ पे है जिसका नाम क्या है, तिब्बत। तिब्बत के बारे में बहुत जिक्र ना करके बस आगे बढ़ेंगे क्योंकि हमें सिंधु नदी तंत्र पढ़ना है। आगे जब करंट आपको पढ़ाएंगे तो वहां पे बता देंगे। देखिए इसी चीन में ये जो तिब्बत है, इसी तिब्बत में एक झील है बहुत बड़ी सी, जिसका नाम ही है मानसरोवर झील। कौन सा झील है? मानसरोवर झील है। चलिए लिख लेते हैं दोस्तों, मानसरोवर, मानसरोवर झील। अब देखिए ये रहा मानसरोवर झील, कहाँ पे है? तिब्बत में है। इसी मानसरोवर झील से आपके सिंधु नदी का उद्गम होता है। समझ में आया? जी हाँ, इसी मानसरोवर झील से जो है सिंधु नदी का उद्गम होता है। अब देखिए सिंधु नदी यहीं से निकलता है, उसके बाद तिब्बत में प्रवाहित होते होते पहुंचता है आपके जम्मू कश्मीर के पास। जैसे जम्मू कश्मीर के पास पहुंचता है तो जम्मू कश्मीर में एक कस्बा है, छोटा सा एक एरिया है जिसका नाम है डेमचक। इसे डेमचक नामक स्थान पर एंट्री करता है, उसके बाद आगे बढ़ता है। आगे जब यहाँ पे बढ़ता है तो आपने जम्मू कश्मीर में कुछ पर्वत सुने होंगे ना? जी हाँ, बिल्कुल परेशान न रहें, अगर आप हमसे पढ़े होंगे तो जरूर सुने होंगे, जैसे काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, धौलाधार, इन सब पर्वतों का नाम सुने हैं ना? जी हाँ, तो उसी में दो पर्वत जो हमने बोला लद्दाख और जास्कर, चलिए बना ही लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमने बना लिया लद्दाख और यहाँ पे बना लिया जास्कर। इसी लद्दाख और जास्कर दोनों के मध्य से जो है प्रवाहित होते हुए ये नदी आगे बढ़ जाती है। जब आगे बढ़ती है तो ये उत्तर और पश्चिम दिशा में प्रवाहित होने लगती है। देख रहे हैं ना, उत्तर और पश्चिम दिशा में प्रवाहित होने लगती है। फिर आप जान रहे हैं कि ये जो एरिया है, इस एरिया को हम बोलते हैं पी ओ के, यानी पाक, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड ऑफ कश्मीर। मतलब भारत का भूमि है, लेकिन जो भारत का बेटा है पाकिस्तान, वो इस पे कब्जा जमा रखा है दोस्तों। उसके बाद ये नदी यहाँ पे एंट्री करती है और उसके बाद फिर देखिए इसी दिशा में, यानी दक्षिणी दिशा की तरफ टर्न करने लगती है। अगर हम कहें कि जो भारत का बेटा है यानी पाकिस्तान, इसी पाकिस्तान के पास या कहें पाकिस्तान में ही पूरा प्रवाहित होने लगती है। अब पाकिस्तान में प्रवाहित होते होते पाकिस्तान का यहीं पर एक प्रमुख शहर दिख रहा होगा ना, पाकिस्तान में एक प्रमुख शहर है जिसका नाम क्या है, कराची। इसी कराची के पास पहुंच के अरब सागर में जो है विलीन हो जाती है। आप जानते हैं कि भारत के पश्चिमी तट पे यहाँ पे कौन सा सागर है? अरब सागर है दोस्तों। अरब सागर में विलीन हो जाती है। जी हाँ, समझ में आ गया, लेकिन इतने से काम नहीं बनता दोस्तों। अगर हम सिंधु नदी तंत्र को पढ़ रहे हैं तो क्यों ना डिटेल में पढ़ें। एक बार पढ़िए, वो जहां आपका वनडे एग्जाम हो, जहां आप यूपी टेट देने जा रहे हो और जहां सुपर टेट देने जा रहे हो या सीटेट देने जा रहे हो, यहां तक हम कह रहे हैं जहां यूपीएससी का एग्जाम देने जा रहे हैं, कोई भी एग्जाम केवल एक बार ढंग से रणनीति के साथ पढ़ लीजिए, समझदारी पूर्वक पढ़ लीजिए, कभी दोबारा पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी दोस्तों। सुनिए, अब देखिए हमने बना बताया मानसरोवर झील से कौन सी नदी निकल रही है? सिंधु नदी निकल रही है। एंट्री कहाँ करती है? एंट्री करती है डेमचेक। कहाँ पर? डेमचेक नामक स्थान पर एंट्री करती है। कौन दो पर्वत है? इस पर्वत का नाम है लद्दाख। क्या नाम है? लद्दाख नाम है। दूसरे पर्वत का क्या नाम है? दूसरे पर्वत का नाम है जास्कर पर्वत। इसी लद्दाख और जास्कर दो पर्वत के मध्य से आगे प्रवाहित होती है। तत्पश्चात इसी जास्कर पर्वत से एक नदी निकलती है, जिस नदी का नाम है दोस्तों जास्कर। और जास्कर नदी यहीं से निकलती है और आके बाएं साइड से, देखिए बाएं साइड है ना, नदी इस दिशा में प्रवाहित हो रही है। अगर हम इधर खड़े हो जाएं, अब देखेंगे नदी इस दिशा में प्रवाहित हो रही है, तो कौन सा साइड होगा हमारा? बायां होगा ना। बाएं साइड से सिंधु नदी में मिल जाती है और तत्पश्चात ये नदी आगे बढ़ती रहती है। समझ में आ गया ना? तो शेयर कर दीजिए एक बार ईमानदारी पूर्वक और देखिएगा कैसे हम आपको एक एक चीज़ सिखाएंगे। और एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। जानकारी ये है कि हमारे इस ऑनलाइन इंस्टीट्यूट के द्वारा यूपी टेट के नोट्स जो है बनाए गए हैं। अगर आप लेना चाहते हैं या आपके कोई भी मित्र लेना चाहते हैं तो ये जो नीचे आप हमारे स्क्रॉलिंग में नंबर देख रहे हैं, इन नंबरों पे आप कॉल करिए, हमारे काउंसलर आपसे बात करेंगे और आपको सारी प्रक्रिया बता देंगे। दोस्तों नोट्स जो है पूरी तरीके से एन सी ई आर टी pattern पर आधारित है। अगर आप लेना चाहते हैं तो कोई डाउट नहीं, बेशक लीजिए, बेहिचक लीजिए। और देखिएगा जब आप नोट्स को लेके पढ़ेंगे ना, तो मैं कहता हूं एक सौ पचास में एक सौ तीस प्लस अंकों के साथ आप पास होंगे। ये कहता नहीं हूं मैं, ये हमारी टीम कहती है और पूरे दावे के साथ कहती है दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं। अब हमने सिंधु नदी को देख लिया है, अच्छा खासा समझ चुका है। अब चलिए बात करते हैं आगे। एक नदी जिसका नाम है चेनाब। सुने नाम ना? जी हाँ। चलिए बात कर लेते हैं चेनाब की। अब देखिए जम्मू कश्मीर के अगर हम नीचे आते हैं यानी यहाँ पे कहीं, तो ये आपका एक राज्य जिसका नाम है हिमाचल प्रदेश है ना। इसी हिमाचल प्रदेश से एक नदी निकलती जिसका नाम है चेनाब। लेकिन अगर जरा सा आप लोगों ने पढ़ा होगा हिमाचल प्रदेश में, तो हिमाचल प्रदेश में एक दर्रा है, दर्रे का नाम है बारालाचा दर्रा, पढ़े हैं ना? जी हाँ। उसी बारालाचे दर्रे से जो है आपकी चेनाब नदी निकलती है। अब जरा सोचिए कितना मजेदार नाम है दोस्तों। नाम क्या है? बारालाचा। क्या नाम है? बारालाचा। कौन सी नदी निकलती है? चेनाब नदी निकलती है। अब देखिए दोस्तों, चाफार चा है ना, बारालाचा, और चाफार क्या हो जाएगा? चेनाब। चेनाब नदी निकलती है। उसके बाद जो है आगे जो है बढ़ती कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश से एंट्री कर जाती है जम्मू कश्मीर में। उसके बाद प्रवाहित होते होते कहाँ जाती है? पाकिस्तान में। पाकिस्तान में एंट्री करने के बाद यही आपका चेनाब नदी आके किससे मिल जाता है? सिंधु नदी से मिल जाता है। समझ में आया? जी हाँ। हिमाचल प्रदेश से निकला, कहाँ से निकला? बारालाचे दर्रे से निकला, और कहाँ जाके मिला? हिमाचल प्रदेश से निकलने के बाद जम्मू कश्मीर में पहले एंट्री करता है, लेकिन पंजाब में नहीं जाता। उसके बाद टर्न करता है और आ जाता है, मिल जाता है सिंधु नदी से। समझ में आ गया दोस्तों? जी हाँ। फिर कहूँगा एक बार कि एक बार इस सेशन को आप शेयर कर दीजिए, फिर देखिए कैसे धमाकेदार क्लास हमारी टीम के द्वारा और हमारे द्वारा आपके इसी चैनल पर आता रहेगा, क्योंकि ये आपका जो चैनल है लक्ष्य परिवार धीरे धीरे बड़ा हो रहा है और आप ही लोग बड़ा कर रहे हैं, अपने प्यार से बड़ा कर रहे हैं दोस्तों। तो आप लोग जरूर इसे शेयर करते रहिए, लोगों तक पहुंचाते रहिए। चलिए, हमने बताया बारालाचा दर्रा। अब जरा हम नदी का नाम ही लिख देते हैं, पहले छूट गया था यहाँ पे। अब देख रहे हैं सिंधु नदी, इसको हमने लिख दिया। इस नदी का क्या नाम है दोस्तों? इस नदी का नाम है चेनाब नदी। चेनाब नदी। क्लियर, समझ में आ गया? चलिए इतना समझ में आ गया। अब बढ़ते हैं आगे। अब देखिए जम्मू कश्मीर में आते हैं फिर से। इसी जम्मू कश्मीर में एक आपने नाम सुना होगा जिसका नाम है बेरीनाग। नाम सुने हैं? बेरीनाग। बेरीनाग नामक एक स्थान है और वहां पे एक झील है जिसका नाम है शेषनाग। ठीक है, तो उसी बेरीनाग नामक स्थान यानी शेषनाग नामक झील से आपकी एक नदी निकलती है जिसका नाम है झेलम नदी। ये झेलम नदी निकलती है, जम्मू कश्मीर में प्रवाहित होती है और उसके बाद एंट्री कर जाती है पीओके में। पीओके में जैसे एंट्री करती है उसके बाद आप देखिए चला जाता है पाकिस्तान में। अब पाकि सॉरी पाकिस्तान में जाने से पहले ही जानिएगा, पाकिस्तान में जाने से पहले ये जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान पे कुछ दूर बॉर्डर सीमा साझा करती है और उसके बाद आपकी एंट्री कर जाती है पाकिस्तान में। और पाकिस्तान में एंट्री करने के बाद जाके किससे मिल जा रही है? चेनाब नदी से मिल जा रही है। अगर समझ में आएगा तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करके बताइएगा अपना नाम कि हाँ सर हमें समझ में आ गया। और जब आप बताएंगे नाम ना, तो जब हम अगली वीडियो बनाएंगे तो उस अगली वीडियो में आपके नाम जरूर लेंगे दोस्तों। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हमने बताया कौन सी नदी, इस नदी का नाम है झेलम नदी। कौन सी नदी दोस्तों? झेलम नदी। क्लियर? सारी चीजें समझ में आ गई। एक एक चीज बहुत आराम से बताने का मैं प्रयास कर रहा हूं आपको। अब चलते हैं इसी कड़ी में आगे हम लोग। अब देखिए, हमने देखा सिंधु नदी को, झेलम नदी को देखा और चेनाब नदी को देखा, लेकिन चेनाब नदी की सहायक नदी है झेलम नदी और सिंधु नदी की सहायक नदी कौन सी नदी है? चेनाब नदी है। क्लियर? चलिए अब आगे हम बढ़ रहे हैं, आगे कुछ और नदियों के बारे में हम जिक्र कर लेते हैं। अब जानते हैं ये मानसरोवर झील है। इसी मानसरोवर झील के बगल में ही, क्योंकि मानसरोवर झील बहुत व्यापक है दोस्तों, लेकिन एक छोटे से दायरे का नाम दे दिया गया है मानसरोवर झील, जहां से सिंधु नदी का उद्गम होता है। लेकिन इसी झील में या कहें इसी के बगल में एक एरिया और है, ये भी एक झील है। इस झील का नाम है राक्षस ताल। कहीं कहीं किताबों में आप राकस ताल पाएंगे या रापस ताल पाएंगे। चलिए लिख लेते हैं, इस झील का नाम है राक्षस ताल। अब इस राक्षस ताल से दोस्तों ना समझिएगा यहाँ राक्षस रहते हैं। राक्षस ताल, इसी राक्षस ताल से आपका एक नदी निकलता है। थोड़ा सा हम यहाँ पे क्लोज करेंगे, हल्का सा, परेशान ना होना इसके लिए, ठीक है। अब देखिए, इसी राक्षस ताल से एक नदी निकलती है जिस नदी का नाम है सतलज नदी। सुने नाम ना? हाँ, सतलज नदी निकलती है। और यही सतलज नदी जब आपके यहाँ बॉर्डर पे पहुंचती है तो भारत का एक राज्य पड़ता है जिसका नाम है हिमाचल प्रदेश। नाम सुने हैं ना? हाँ, उसी हिमाचल प्रदेश में एक दर्रे का भी नाम सुने होंगे जिसका नाम है सिपकिला दर्रा या सिपकिला दर्रा। यहीं पर आपका सिपकिला दर्रा है, ठीक। अब जैसे सिपकिला दर्रे के पास पहुंचती है उसी सिपकिले दर्रे से अंदर एंट्री करती है और सिपकिले दर्रे से एंट्री करते हुए आपके हिमाचल प्रदेश में बहता है। हिमाचल प्रदेश में बहता है जिसपे एक बहुत बड़ा डैम बनाया हुआ है। कौन सा डैम?
भाखड़ा। नाम सुने ना? जी हाँ, भाखड़ा। अब देखिए उसके बाद एंट्री कर जाता है पंजाब में। इसी पंजाब में भी एक डैम बनाया गया है जिसका नाम है नांगल। नाम सुने ना, भाखड़ा और नांगल। दोस्तों हम आपके सामने खड़े होकर कह रहे हैं कि इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कर दीजिए, क्योंकि आप जब शेयर करेंगे और नीचे कमेंट बॉक्स में अपने नाम बताएंगे तो जब नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे ना तो उसमें आपके नाम जरूर लेंगे, क्योंकि आप हमारे प्यारे विद्यार्थी हैं। देखिए उसके बाद पंजाब में एंट्री कर गया। पंजाब में एंट्री करने के बाद जो है कहाँ चला जाता है? सीधे पाकिस्तान। लेकिन पाकिस्तान में जाने के बाद सिंधु नदी से भी नहीं मिलता, ये कहता हम नहीं मिलेंगे आपसे। ये चला जाता अपने मित्र चेनाब के पास, चेनाब नदी से मिल जाता है। समझ में आया? जी हाँ, इसका मतलब चेनाब नदी की सहायक नदी झेलम भी है और चेनाब नदी की सहायक नदी सतलज भी है। कहाँ से निकली है? राक्षस साल से निकला है। भारत में कहाँ एंट्री किया? शिपकिला दर्रे के पास किया एंट्री। चलिए शिपकिला, शिपकिला दर्रे के पास एंट्री किया। हिमाचल प्रदेश में प्रवाहित होता जहाँ पे भाखड़ा बांध बनाया गया है। पंजाब में एंट्री करता है जहाँ पे नांगल बांध बनाए गए हैं। उसके बाद एंट्री कर जाता है सीधे भारत के बेटे के पास, पाकिस्तान के पास। अब पहुंच जाता है अपने मित्र चेनाब के पास, जाके चेनाब से मिल जाता है दोस्तों। तो मज़ा आया? इस वीडियो को ऐसे आप देखते रहिए। चलिए एक नदी और बता देते हैं आपको। देखिए इसी हिमाचल प्रदेश में, या अगर हम इसको रेस करके इसी के बगल बताने का आपको प्रयास करें, देखिए यहाँ पे आपने देखा था बारालाचा दर्रा, यहीं पर यानी हिमाचल प्रदेश में एक कुंड है जिसका नाम है ब्यास कुंड। नाम सुने हैं ना, ब्यास कुंड। उसी ब्यास कुंड से चलिए लिख देते हैं ब्यास कुंड। इसी ब्यास कुंड से एक नदी निकलती है जिस नदी का नाम ही है ब्यास नदी। और ये ब्यास नदी जब निकलती है हिमाचल प्रदेश से, लेकिन हिमाचल प्रदेश में कम प्रवाहित होती है, बल्कि चली आती है पंजाब में। और जब ये पंजाब में आती है तो दाएं से मिलती है, क्योंकि नदी देखिए सरल नदी इधर से प्रवाहित हो रही है, ये है ब्यास नदी आपकी, कहाँ से मिल रही है? दाएं से मिल रही है, यानी राइट हैंड से मिल रही है दोस्तों। क्वेश्चन पूछता है कई बार राइट लेफ्ट के बारे में, तो आप जानिएगा इस नदी का नाम है ब्यास नदी। क्लियर मिली यहाँ पे। लेकिन अब बात आती है सर कहाँ मिलती है पंजाब में, तो सुनिए दोस्तों, ये जहां मिलती है इस स्थान का नाम है हरिके।
क्या नाम है? हरिके। सुने हैं ना हरिके बैराज जी, नाम नहीं सुने हो? हरिके बैराज, इसी हरिके बैराज के पास मिलती है। और यहीं हरिके बैराज पे हरिके बैराज नामक बांध बनाया गया है। और यहीं पे जहाँ पे बांध बनाए गए हैं हरिके बैराज, जहाँ बांध बनाए गए हैं, इसी बांध के बनाने से जो यहाँ पे पानी रुकता है ना दोस्तों, वो पानी आपके राजस्थान में भेजी जाती है। कैसे? लेकिन इंदिरा गांधी नहर से। और यहीं पर एक नहर बना दिया गया है जिसे हम कहते हैं इंदिरा गांधी नहर। ये इंदिरा गांधी नहर आपके भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में विख्यात है दोस्तों। तो सोचिए, अपने भारत में ही बहुत ऐसे चीज़ हैं दोस्तों, इतना आप लोगों ने समझ चुका होगा। चलिए दो नदियां और हैं बता देते हैं। देखिए, आपने देखा था चेनाब नदी, लेकिन कभी काल क्वेश्चन इतना घुमा के पूछता है, ये जो बारालाचा दर्रा है, बारालाचे दर्रे से चेनाब नदी का तो उद्गम होता है, लेकिन इसके पहले बारालाचे दर्रे में कोई दो नदियां आके मिलती हैं। तो दोस्तों वो दो नदियां जो आके मिलती हैं, ऐसे एक ऊपर से आके मिलती है और एक नीचे से आके मिलती है। जो ऊपर से आके मिलती है इसका नाम है चंद्र। क्या नाम है? चंद्र। और जो दूसरा आके मिलता है इसका क्या नाम है दोस्तों? इसका नाम है भागा। चंद्र और भागा। तो समझ में आ गया। अधिक जानकारी के लिए जो मैं बताया आपको, हमारे ऑनलाइन इंस्टीट्यूट के द्वारा यूपी टेट के नोट्स तैयार किए गए हैं। अगर आप यूपी टेट के नोट्स को लेना चाहते हैं, दोनों फॉर्म में हमारे यहाँ उपलब्ध हैं, मतलब हार्ड कॉपी या फिर पीडीएफ फॉर्म, जैसे भी आपको चाहिए आपको सुरक्षित आपके घर तक जो है पहुंचा दिया जाएगा दोस्तों। तो अगर किसी भी जानकारी लेना चाहते हैं, किसी भी प्रकार की जानकारी, ये नीचे हमारे इस कॉलिंग में नंबर चल रहे हैं, इन नंबरों पे आप कॉल करिए, हमारे काउंसलर सीधा आपसे संपर्क करेंगे और आपको डिटेल में सारी जानकारी दे देंगे। स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बात करते हैं। चलिए दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और आज की क्लास बहुत दमदारी तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तो दोस्तों आप इसी तरीके से खुश रहें, मुस्कुराते रहें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।